अगर आप क्रिप्टो करन्सी की जानकरी रखते हैं तो आपने जरूर फोक्स के बारे में सुना होगा Bitcoin दुनिया की टॉप क्रिप्टो करन्सी बंच चुकी है Bitcoin एक डिजिटल करन्सी है जो दो की फीचर्स में बेस्ट है एक होता है Bitcoin protocol और दूसरा Bitcoin blockchain Bitcoin protocol basically rules establish करता है कि इसको कैसे use किया जाए और blockchain define करता है कि इसमें transactions कैसे store किया जाए अगर आपको Bitcoin forks समझना है तो आपको पहले blockchain को समझना होगा ये आप मेरी सीरीज की पहली वीडियो में देख सकते हैं hardforks समझने के लिए मैं इस वीडियो में Bitcoin को example के जैसे use करूँगा currently Bitcoin blockchain में सिर्फ 4-7 transactions per second हो सकते हैं compare to visa जो 56,000 transactions per second कर सकता है currently इदने transactions तो नहीं होते visa पे बट ये इसकी limit है per second so अगर bitcoins को regular payments के लिए use करना होगा तो इसको भी more transactions per seconds करना होगा ये एक problem है जो developers solve करना चाहते हैं अगर हम देखें bitcoins से एक cup of coffee भी खरीदना मुश्किल है क्योंकि miners वही transactions को priority देते हैं जो बड़े transactions है chain में और तो और transaction fee भी काफी बढ़ चुकी है तो ये problem को solve कैसे किया जा सकता है क्योंकि bitcoin एक code है इसको developers change कर सकते हैं और new solutions introduce कर सकते हैं चलें एक block को दिखते हैं हर block में certain amount के transactions होते हैं सो basically miners ये transaction को verify करते हैं और इसके लिए उनको reward मिलता है सो आज के current mining rate पर block उनको मिलते हैं 12.5 bitcoins bitcoin generation in essence time पर dependent नहीं होता बलके number of blocks पर होता है और जब तक reward adjustment या इसकी कोई difficulty adjustment नहीं की जाती ये half हो जाएगा by the year 2020 कुछ developers ने मिलके suggest किया कि अगर block का size increase किया जाए तो ये problem को solve कर सकता है अगर ये 1MB से 2MB किया जाए तो ये more transactions को store कर सकता है बट दूसरी community of developers इसके against थे उनका कहना ये था कि Satoshi Nakamoto की vision bitcoin के लिए ऐसी नहीं थी उनका मानना ये था कि अगर size increase किया जाए इससे centralization of block हो जाएगा सो दूसरी community of developers इसके against थे इन दी एंड जब कुछ decide ना हो पाया by unified consensus तो इसको split किया गया सो बोथ developer teams decide करते हैं कि for example at 478,558th block पे ये split किया जाए सो एक site पे एक team decide करती है कि वो already existing code को ही follow करेंगे और वो ये chain adopt कर लेते हैं दूसरी site पे जो size increase का concept suggest करते हैं चले जाते हैं ये chain पे तो एक माने में ये शुरू से ही same chain को follow करते हैं बट अब नहीं सो ये split rise देता है different cryptocurrencies को ये ही हुआ था जिसकी वज़े से bitcoin cash release हुआ था on August 1st 2017 सो मज़े के बाद ये है कि अगर आपके past 3 bitcoins folks से पहले होते तो आपको free coins of the new cryptocurrency दिये जाते जिसे कुछ लोग कहते हैं free money bitcoin की history अगर हम देखते हैं तो बहुत सारे folks होचके हैं इन में से कुछ successful हुए और थोड़े नहीं बस hard fuck पर आज इतना ही उमीद है आपको ये वीडियो से कुछ जानकारी हासिल हुई हो अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी तो इसको जुरूर लाइक करना और अगर आपको ऐसे ही information चाहिए क्रिप्टो करनसी के बारे में तो ये चैनल को जुरूर सबस्क्राइब करना and as always thank you for watching